हेलो दोस्तों, क्या हाल है। आज का इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आप Realme Narzo 50 Pro 5G use करते तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। Realme UI 4.0 का जो अपडेट है अक्टूबर मंथ में आपको Rollout कर दिए गए। इस अपडेट को करने के बाद आपको क्या क्या फीचर आपको देखने को मिलेंगे, क्या लेटेस्ट वर्जन आपको देखने को मिल जाएंगे, कितना जीबी का अपडेट आपको देखने को मिल जाएंगे, इस वीडियो में आपको फुल रिव्यू करने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक बने रहे, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप Realme Narzo 50 Pro 5G use करते तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। अक्टूबर मंथ में आपको Realme UI 4.0 का अपडेट है, एंड्रॉइड 13 का जो अपडेट है आपको Rollout कर दिया गया है। लगभग छः जीबी का आपको ये अपडेट देखने को मिलेंगे। अपडेट करने के बाद Realme UI 4.0 का अपडेट करने के बाद आपको लेटेस्ट वर्जन आपको देखने को मिल जाएंगे। C.01 का आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएंगे। इस अपडेट को करने के बाद आपको क्या क्या फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे, क्या क्या बग्स फिक्स किया गया, इस वीडियो में आपको फुल रिव्यू करने वाला हूँ। और आप कैसे Realme UI 4.0 का अपडेट कर पाओगे, इस वीडियो में आपको फुल जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक बने रहे। अब चलिए मैं बात कर लेता हूँ कि अगर आप Realme Narzo 50 Pro 5G use करते तो आपके लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। Realme UI 4.0 का जो अपडेट है, एंड्रॉइड 13 का जो अपडेट है, अर्ली एक्सेस कर दिया गया है। ये अपडेट अभी बीटा अपडेट देखने को मिला है। ये अपडेट अभी कुछ ही यूजर को देखने को मिलेंगे। आपको दोस्तों बता देता हूँ कि ये इकतीस अक्टूबर को ही आपको Realme UI 4.0 का अपडेट है Rollout कर दिया गया है। आपका रिक्वायर रेट वर्जन कौन सा होना चाहिए, जैसे कि आप Realme UI 4.0 का अपडेट है कर पाओगे। अगर आपके पास A.05, A.06 का रिक्वायर रेट वर्जन है तो आप ये अपडेट कर पाओगे। आपको एक फॉर्म भरने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप फॉर्म को कैसे भरना है दोस्तों वीडियो को एंड में बताऊंगा। और Realme UI 4.0 का अपडेट करने से पहले दोस्तों आपको क्या क्या बातों को आपको ध्यान रखना है चलिए मैं बता देता हूँ। आपको दस जी बी इंटरनल स्टोरेज खाली रखना है और दोस्तों सिक्सटी परसेंट प्लस बैटरी रखना है, तभी आप Realme UI 4.0 का अपडेट करें, नहीं तो दोस्तों आपको मोबाइल डैमेज हो सकता है। आप समझ चुके हैं दोस्तों, दस जी बी स्टोरेज आपको खाली रखना है और सिक्सटी परसेंट प्लस बैटरी रखना है, तभी आप Realme UI 4.0 का अपडेट करें, नहीं तो आपको मोबाइल डैमेज हो सकता है। अब चलिए मैं बात कर लेता हूँ कि Realme UI 4.0 का अपडेट करने के बाद आपको क्या क्या फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला फीचर हम जान लेते हैं होम स्क्रीन में। होम स्क्रीन में आपको क्या क्या चेंजिंग देखने को मिल जाएंगे Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद। Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद दोस्तों होम स्क्रीन में कुछ भी चेंजिंग देखने को नहीं मिला है और ऐप आइकॉन भी चेंजिंग देखने को नहीं मिला है। Realme UI 3.0 में ऐप आइकॉन जिस तरह से देखने को मिल रहा था उसी तरह से आपको देखने को मिल रहा है ऐप आइकॉन। ऐप आइकॉन में कुछ भी चेंजिंग देखने को नहीं मिला है। होम स्क्रीन में भी कुछ भी चेंजिंग देखने को नहीं मिला है Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद। अब बात कर लेते हैं Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद नोटिफिकेशन पैनल आपको किस तरह से देखने को मिल जाएगा। आप हमारे स्क्रीन पे देख सकते हैं Realme UI 3.0 में आपको नोटिफिकेशन पैनल आपको किस तरह से देखने को मिल रहा था और Realme UI 4.0 में आपको नोटिफिकेशन पैनल आपको किस तरह से देखने को मिल जाएगा। नोटिफिकेशन पैनल में आपको दोस्तों बिल्कुल चेंज देखने को मिल रहा है। Realme UI 4.0 का जो नोटिफिकेशन पैनल है वो बिल्कुल खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। Realme UI 3.0 में आपको किस तरह से देखने को मिल रहा था और Realme UI 4.0 में आपको किस तरह से देखने को मिल रहा है।
अब बात कर लेते हैं Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद सेटिंग में आपको क्या क्या फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। सेटिंग में फीचर की बात करें, सेटिंग में आपको कोई भी नया फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अलग अलग सेटिंग का अलग अलग बॉर्डर बनाया जाएगा दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों, क्योंकि आपको कोई भी सेटिंग खोजने में आपको टाइम नहीं लगेगा। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं फीचर की, इसमें दोस्तों जो आइकन सब जो देख रहे हैं इसका भी दोस्तों डिजाइन थोड़ा सा चेंज मिलेगा आपको। उसका फीचर की बात करें, इसमें आपको कोई भी नया फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा सेटिंग में Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद। बट अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर आपको क्या देखने को मिल जाएगा Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद। Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद आपको इसी तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। Realme UI 3.0 में आपको जिस तरह से आपको देखने को मिल रहा था, Realme UI 4.0 में भी इसी तरह से आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको कुछ भी ज़्यादा चेंजिंग देखने को नहीं मिला है। और ऐप आइकन में दोस्तों आपको कुछ भी ज़्यादा चेंजिंग देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद बात करें दोस्तों वॉलपेपर में आपको क्या नया नया वॉलपेपर आपको देखने को मिलेगा। वॉलपेपर में भी दोस्तों आपको कुछ भी नया नया वॉलपेपर आपको देखने को नहीं मिलेगा। Realme UI 3.0 में आपको जिस तरह से देखने को मिल रहा था उसी तरह से दोस्तों आप Realme UI 4.0 में आपको देखने को मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको पता चल चुका है कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है मैंने आपको बता दिया। उसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद सिस्टम को जितना भी लैगिंग प्रॉब्लम आ रहा था, बैटरी ड्रेनिंग प्रॉब्लम आ रहा था, वो सारा जो बग्स है Realme UI 4.0 में आपको फिक्स कर दिया जाएगा। Realme Narzo 50 Pro 5G में आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज। आपका एप्लीकेशन फंस फंस के चल रहा था, आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर रहे थे, मान लीजिए मान लीजिए ये एप्लीकेशन ओपन कर रहे हैं, यहाँ से हम इसको क्लोज करते हैं, ये आपको मैं देखिए हमारा लेट से ओपन हो रहा है, इस तरह का जो बग्स आपको आ रहा है वो आपको फिक्स कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट होगा Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद आपको कर लेना। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको पता चल चुका है कि Realme UI 4.0 का अपडेट के बाद आपको क्या क्या फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे और क्या लेटेस्ट वर्जन आपको देखने को मिल जाएगा, कितना जीबी का अपडेट आपको देखने को मिल जाएंगे। और Realme UI 4.0 का अपडेट करने के लिए दोस्तों अगर आपके पास 8.05, 8.06 का लेटेस्ट वर्जन है, रिक्वायर्ड वर्जन है, तो दोस्तों आपको क्या क्या बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए मैं बता देता हूँ। आपको एक फॉर्म भरना होगा। फॉर्म को भरने के लिए दोस्तों मोबाइल को सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर अपडेट में जाना है, जहाँ से आप सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं वहाँ पे जाना है। वहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा कॉर्नर पे, उस पर क्लिक करके उसके बाद ट्रायल वर्जन पे जाना है। वहाँ पे जाकर इस फॉर्म को जीमेल से नंबर से वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने के बाद दोस्तों कुछ घंटों में अप्रूव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों Realme UI 4.0 का अपडेट है कर पाओगे। और Realme UI 4.0 का अपडेट करने से पहले दोस्तों आपको सिक्सटी परसेंट प्लस बैटरी रखना है और दस जी बी इंटरनल स्टोरेज खाली रखना है, नहीं तो दोस्तों आपको मोबाइल डैमेज हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करके बताएं तो वीडियो कैसा लगा। अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। बहुत सारा भाई ने मुझे कमेंट करके पूछा थे भाई आपका नाम क्या है। दोस्तों मेरा नाम है अलाउद्दीन। अगर आपने हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन दबा के ऑल पे प्रेस जरूर करें। चलिए तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।